अगले सवाल का जवाब तो आपको मिल ही गया होगा। जी हाँ, कहाँ खोल सकते हैं? हम किसी भी बैंक के साथ खोल सकते हैं और किसी भी ब्रोकर के साथ भी अपने डीमैट ट्रेडिंग अकाउंट को खोल सकते हैं। आठवां बड़ा सिंपल और बड़ा आसान क्वेश्चन, उसका आसान जवाब है कि डिफरेंस क्या है डीमैट और ट्रेडिंग अकाउंट में? क्या दोनों जरूरी है? जी हाँ, दोनों जरूरी है। डीमैट अकाउंट आपके शेयर्स को होल्ड करने के काम आता है, मैंने आपको पहले भी कहा था, और ट्रेडिंग अकाउंट आपके अकाउंट में बाइंग और सेलिंग करने के काम आता है। जो बाइंग करते हैं, जो सेलिंग करते हैं, वो आप करते हैं अपने ट्रेडिंग अकाउंट के थ्रू। अगला बहुत ही बड़ा सवाल, बहुत ही बड़ा सवाल जो सबके दिमाग में है, हर कोई जानना चाहता है, इसका जवाब यह है कि क्या stock market जुआ है या business? Stock market is a business और गैम्बल। सिंपल सी बात है, कोई भी बिजनेस, कोई भी काम अगर आप बिना सोचे समझे करेंगे, बिना सीखे समझे करेंगे तो वो जुआ ही कहलाएगा। वैसे ही stock market है। stock market में दुनिया के सभी बिजनेसेस लिस्ट होते हैं। अगर हिंदुस्तान के stock market की बात की जाए तो हिंदुस्तान में काम करने वाले जितने भी कारोबारी हैं, चाहे वो IT का काम करते हो, चाहे वो एफएमसीजी का काम कर रहे हो, चाहे बैंकिंग का काम करते हो, चाहे फाइनेंशियल सर्विसेज का काम करते हो, चाहे वो कपड़े बनाने की दुकान हो, चाहे जूते बनाने की दुकान हो। मिर्जा टैनर का नाम सुना आपने? जूते बनाने की कंपनी लिस्टेड है। जी हाँ, खाना बनाने वाली companies, ITC, Hindustan Lever, packaging food की इंडस्ट्रीज, साबुन, शैम्पू, तेल, IT, banking, सब कुछ लिस्टेड रहता है। तो बिजनेस लिस्ट होते हैं stock market के अंदर में। वो जुआ नहीं खेलने के लिए आते हैं, वो अपनी वेल्थ को क्रिएट करने के लिए आते हैं by the virtue of the business. जो बिजनेस वो कर रहे होते हैं, जब वो ग्रो करता है तो उनके शेयर प्राइसेस इफेक्टिवली ग्रो करते हैं। शेयर प्राइसेस इसलिए ग्रो नहीं करते कि कुछ भी नहीं हो रहा। अगर कंपनी ग्रो कर रही है तो share market में उनके शेयर प्राइसेस इफेक्ट होते हैं, रिफ्लेक्ट करते हैं कंपनी की ग्रोथ को या कंपनी की डी ग्रोथ को। अगर कंपनी डी ग्रो कर रही है तो कंपनी के शेयर्स गिरेंगे, और कंपनी अगर अच्छा कर रही है तो कंपनी के शेयर्स बढ़ेंगे। तो आपको देखना है कि आपको गैम्बल करना है या बिजनेस करना है। अब अगला सवाल आपके दिमाग में आया कि हम share market कितने से शुरू कर सकते हैं। या शुरुआत करने के लिए कोई भी लिमिटेशन नहीं है, आप दस रुपए या दस रुपए से कम से भी शुरू कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप सुजलॉन की बात करें, सुजलॉन एक ऐसी रिन्यूएबल एनर्जी की कंपनी है जो दस रुपए का एक शेयर आज की डेट में मिल रहा है। वोडाफोन आइडिया एक टाइम पे तीन रुपए का शेयर था, चार रुपए का शेयर था, तो आप तीन से चार रुपए अगर आप एक शेयर खरीदते हैं तो आप सिर्फ चार रुपए से share market में इन्वेस्टमेंट कर सकते थे। आज वोडाफोन आइडिया का शेयर चौदह रुपए के आसपास ट्रेड करता था, फोर रुपीज से फोर्टीन रुपीज, सोचिए मोर देन थ्री टाइम्स के आसपास की रिटर्न एक साल में आई है। तो आपको कंपनी को स्टडी करना चाहिए। मैं वोडाफोन आइडिया के रिकमेंडेशन नहीं कर रहा हूँ, किसी स्टॉक की रिकमेंडेशन नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको जवाब दे रहा हूँ कि हम दस रुपए से कम में भी ट्रेडिंग कर सकते हैं, इन्वेस्टमेंट की शुरुआत की जा सकती है stock market में। इसी के साथ आपके दिमाग में, जहन में सवाल आना चाहिए कि क्या मिनिमम के साथ में कोई मैक्सिमम रिक्वायरमेंट है? जी नहीं, कोई मैक्सिमम लिमिटेशन भी नहीं है। स्काई is the limit. आपके पास एक लाख है, एक रुपया है, एक करोड़ है, कितना लगाना चाहते हैं आप इतना भी लगा सकते हैं। stock market समंदर है, इसमें बहुत सारी कंपनीज हैं जो दो रुपए से लेकर बीस हजार रुपए तक के प्राइसेस के शेयर लिस्टेड हैं और अस्सी हजार तक के एमआरएफ तक के शेयर्स भी लिस्टेड हैं। आपके ऊपर है आप क्या खरीदना चाहते हैं, कितना खरीदना चाहते हैं, कितनी इन्वेस्टमेंट लगाना चाहते हैं, कोई भी लिमिट नहीं है आपकी इन्वेस्टमेंट्स के लिए। अब आप सोचेंगे पैसे का मामला है, क्या stock market रिस्की है, क्या सेफ है, क्या हमारी इन्वेस्टमेंट सेफ है? दिमाग में, जहन में ये सवाल जरूर जा रहा होगा आपके। जी नहीं, stock market investment is subjected to market risk. अगर मार्केट ऊपर जाएगी पैसा ऊपर आएगा, मार्केट नीचे आएगी हमारा स्टॉक नीचे करेगा, पैसा भी लॉस में जाएगा, फिर बाजार ऊपर चढ़ेगा फिर पैसा आएगा, फिर बाजार नीचे आएगा फिर ऊपर जाएगा। तो basically market movement is subjected to market risk. Market में जो रिस्क है वही रिस्क यहाँ पे हमारे साथ होने वाला है। बट एक चीज और है, किसी भी इन्वेस्टमेंट एसेट से ज्यादा रिटर्न्स आने की संभावनाएं रहती हैं stock market में। जी हाँ, हाई रिस्क हाई गेन का कॉन्सेप्ट भी यहाँ पे प्रिवेल करता है। आपने अक्सर सुना होगा कि stock market में नुकसान बहुत हो गए, तो अगला सवाल इसी के ऊपर है, क्या हम हमेशा stock market में नुकसान ही करते हैं? क्या नुकसान होना गारंटीड है? क्या हमेशा पैसा जाएगा ही जाएगा? जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अगर आप सीख लेंगे तो stock market बहुत ही आसान हो जाएगी। तो learn before you start earning from stock markets और learn before you start trading from stock markets. अब अगला सवाल, क्या कोई एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए इसको काम स्टार्ट करने के लिए? जी नहीं, anyone with any education qualification can start. अगर आप पढ़े लिखे नहीं भी हैं, आपके पास सिर्फ एक पैन कार्ड है, पैन कार्ड अगर आपके पास में है, आपके पास बैंक अकाउंट है, आपके पास में आधार है, तो आप अपने ट्रेडिंग इन्वेस्टमेंट की शुरुआत कर सकते हैं। आपका पढ़ा लिखा होना, क्वालिफिकेशन होना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। एक अनपढ़ विदाउट एजुकेशन या कोई भी एजुकेशन, चाहे वो आप अगर आप एजुकेटेड हैं कॉमर्स से, अगर आप साइंस से एजुकेटेड हैं या आप आर्ट से एजुकेटेड हैं, तो भी आप इसमें काम कर सकते हैं। कोई लिमिटेशन नहीं, एक अनपढ़ कर सकता है तो किसी भी स्ट्रीम से पढ़ा हुआ इंसान stock market को कर सकता है। लोग अक्सर पूछते हैं क्या फाइनेंस की नॉलेज बहुत नहीं बहुत जरूरी है, कंपलसरी है? जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। आप किसी भी स्ट्रीम के साथ काम कर सकते हैं, पर आप फंडामेंटल स्टडी करना चाहते हैं, बैलेंस शीट स्टडी करना चाहते हैं, आप प्रॉफिट एंड लॉस स्टडी करना चाहते हैं, अगर आपका फोकस एरिया फंडामेंटल स्टडी का है तो हाँ, अगर आप कॉमर्स बैकग्राउंड के हैं तो आपको एज मिलने वाली है, एक एक्स्ट्रा आपका बेनिफिट होने वाला है। अदरवाइज आप किसी भी स्ट्रीम से हो कोई फर्क नहीं पड़ता, आप stock market में काम कर सकते हैं।